अस्सलाम student of class six. Last lecture में हमने जो डिस्कस किया था वो था रेशो और आपके चैप्टर की एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन में हमने क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व किया था। नेक्स्ट जो हमने सॉल्व करना है वो है question number three. Now open your book open your book page number sixty eight. Page number sixty eight में हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है। उन्होंने कहा है सिंप्लीफाई दी फॉलोइंग रेशोज़। इन रेशो को क्या करना है, हमने सिंप्लीफाई करना है। सबसे पहले जो हमारे पास क्वेश्चन गिवन है उसको सॉल्व करते हैं। लाइक like यहाँ पे हमें सबसे पहले जो रेशो गिवन है वो है थ्री रेशो नाइन, ठीक है। सिंपली पहले हम इसको क्या करेंगे, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। फिर हम लोग देखते हैं अगर तो हम इसको टू के टेबल में डिवाइड करते हैं तो ये टू के टेबल पे डिवाइड नहीं होता है, ठीक है। लाइक दोनों थ्री भी किस पे डिवाइड हो, हो जाएगा, थ्री पे, और नाइन भी थ्री के टेबल में आता है। तो लाइक अगर हम इसको इस तरह करते हैं थ्री वन ज़ार थ्री और थ्री थ्री ज़ार नाइन, तो ये हमारे पास आ गया वन बाय थ्री, ठीक है। तो ये क्या है, इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म है। इसको रेशो वाली फॉर्म में इस तरह लिख देंगे वन रेशो थ्री। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर टू है वो भी एज it is ही होना है, ठीक है। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो थोड़ा डिफरेंट है, वो मैं आपको करवा देती हूँ। लाइक ये है हमारे पास one by four ratio one by six, ठीक है। इसको सबसे पहले हम अगर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं तो ये one by four over one by six, ठीक है। उसके बाद ये देखें ये वन बाय सिक्स नीचे क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। तो दूसरी वाली अगर इसको हम ऊपर लेके जाते हैं तो ये क्या होगा, मल्टीप्लाई का होगा। तो ये इस तरह की रेशियो बन जाएगी, ये हो जाएगी सिक्स ओवर वन, ठीक है। तो टू टू ज़ार फोर और टू थ्री ज़ार सिक्स, ठीक है। थ्री के साथ वन मल्टीप्लाई होगा तो थ्री और टू के साथ वन होगा तो सिंपली टू आ जाएगा। तो ये हमारे पास रेशियो आ जाती है थ्री रेशियो टू। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर भी एज it is he solve होना है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो थोड़ा डिफरेंट है, इसको मैं करवाती हूँ आपको। लाइक ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव है, one into one over ratio one seven, ठीक है। इसको सिंपली अगर हम फ्रैक्शन वाली फॉर्म में करते हैं तो ये वन ओवर सेवन, ठीक है, ये one ratio seven over one, ठीक है। तो ये सिंपली सेवन ओवर वन आ जाता है हमारे पास, तो ये सेवन रेशियो वन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स भी एज it is he solve होना है, ठीक है। तो आपने इन क्वेश्चंस को क्या कर लेना है, सॉल्व कर लेना है, और कोई डिफ़िकल्टी हो तो आप पूछ सकते हो। और उसके बाद जो है question number seven, question number seven कैसे सॉल्व होना है ये भी मैं आपको करवा देती हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन में हमारे पास है one ratio three थ्री पॉइंट नाइन, ठीक है। इसका सबसे पहले पॉइंट ख़त्म करेंगे तो ये टेन और ये थ्री ओवर तो ये टेन आ जाएगा, ठीक है। इसको फ्रैक्शन वाली फॉर्म में लिखें thirteen over ten, thirty nine over ten, तो ये simply thirteen over ten ratio ten into thirty nine, तो ये टेन टेन से कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे थर्टीन ओवर थर्टी नाइन, तो ये simply thirteen ratio thirty nine. तो इससे नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है वो भी एज it is he solve होना है, तो आपने इसको कर लेना है। ओके स्टूडेंट, अल्लाह हाफिज़।